हेलो फ्रेंड्स, आपके अपने चैनल यस जे हिंदी रेसिपी में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, ये हम बहुत दिनों के लिए सोच रहे थे लेने के लिए, लेकिन नहीं ले पा रहे थे। फाइनली आज हमने ये नई चीज़ ले ही ली। तो ये हमने ले लिया था धनतेरस को उपलक्ष्य में, लेकिन आज बनाएँगे इसमें बढ़िया सी यम्मी सी रेसिपी जिसका इंतज़ार सभी को है, आप सभी को। तो बनाते हैं गोवर्धन पूजा के लिए बढ़िया सी यम्मी यम्मी सी चीज़ और शेयर करते हैं आप लोगों के साथ में। अगर हमारी आज की रेसिपी थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना। जो लोग हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना। चलो बनाना स्टार्ट करते हैं इसी नई कढ़ाई में बढ़िया सी। तो अभी हम क्या करें, गैस हमने ऑन कर दिया है, रख दी है कढ़ाई और इसमें हमने डाला है थोड़ा सा पानी, क्योंकि दूध डालने से पहले पानी ज़रूर डालना चाहिए, इससे कढ़ाई वो भगोना कुकर उसमें बिल्कुल भी नहीं, दूध नहीं लगेगा। तो अभी हमने डाल दिया है एक लीटर फुल क्रीम दूध डाल दिया है और इसी के साथ हमने आधा लीटर डाल दिया है पानी, मिक्स कर दिया है और इसको उबाल आने तक पकने देंगे। तो इसी के साथ में हल्का दूध गर्म हो गया है तो हमने डाल देते हैं चावल, जो चावल हमने भिगो के रखे थे थोड़ी देर के लिए। तो आज हम बनाएंगे खीर, गोवर्धन पूजा के लिए जो खीर बनती है तो वो बनाएंगे, वो भी नई कढ़ाई में बढ़िया सी, जो बहुत दिनों के इंतज़ार के बाद आखिर फाइनली ले ही ली। तो बनाते हैं खीर और इसको हम पकने देते हैं। धीमी आंच पे बनाएंगे, जो बहुत देर धीमी धीमी आंच पे पकती रहेगी, बढ़िया सी हमारी खीर तैयार होगी। तो अभी हम इसको पकने देते हैं, उबाल आ गया है, इसको धीमी आंच में पकने दे देते हैं जब तक करते हैं हम दूसरी तैयारी। तो अभी हमने आलू बॉयल कर लिया है, तो आलू में अब मसाला मिक्स करेंगे। तो हम बनाएंगे खीर और आलू की कचौड़ी बढ़िया सी। तो अभी हमने इसमें आलू में डाल दिया है मिक्स मसाला, जो धनिया पाउडर, सौंफ पाउडर और खड़ी धनिया, साबुत सौंफ, जीरा, काली मिर्च, सारे मसाले हमने एक साथ मिक्स करके बनाया हुआ है मसाला। और साथ में हमने डाल दिया इसमें टेस्ट के अनुसार नमक, जो काला नमक है वो हमने डाला है। और साथ में हमने तीखे के लिए थोड़ा सा हमने डाल दिया है लाल मिर्च और साथ साबुत जीरा। तो मसाले हमने बहुत ज़्यादा से नहीं डाले, क्योंकि हमारा जो मसाला पहले का तैयार किया हुआ है उसमें बहुत मसाले मिक्स हैं। वो एक स्पेशल मसाला बना के बनता है कचौड़ी के लिए, खस्ते के लिए वो मसाला बढ़िया सा बनता है। तो आलू को अभी हम मैश कर लेंगे हाथ से ही, मसाले और आलू को अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
और इसी के साथ आलू हमने मैश कर लिया है। और साथ में हम डालेंगे हरी मिर्ची। तो दो हरी मिर्ची हमने काट के रखी हैं, बारीक काट ली है, इनको भी डाल देंगे। साथ में हम डालेंगे एक बड़ा टुकड़ा मैंने अदरक का कद्दूकस किया हुआ है और ढेर सारा धनिया पत्ती। तो इनके बिना तो फ्लेवर अधूरा रह जाता है। तो कचौड़ी जो कंप्लीट होती है इन्हीं मसालों से होती है। और अभी हम सारे मसाले और आलू को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसका एक जैसे कहते हैं ना, स्टफिंग बना लेंगे। तो ये हमारा आलू हो गया है बढ़िया सा तैयार, लेकिन अभी इसमें है कुछ कमी। तो अब हम क्या करें, इसमें डालेंगे हम चाट मसाला। चाट मसाला आप डाल सकते हैं, नहीं तो आमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं। तो हमने डाल दिया है इसमें दो तीन चम्मच, ढाई चम्मच हमने डाल दिया है चाट मसाला। तो चाट मसाले से इतना चटपटा इसका फ्लेवर आलू का हो जाएगा, बहुत बढ़िया। तो आलू हमारी तैयार हो गई है। इधर हम साइड में देख लेते हैं खीर हमारी। तो हमने अभी लिया है ड्राई फ्रूट। तो ड्राई फ्रूट में है हमारे काजू, बादाम, पिस्ता और साथ में हमने लिया है पम्पकिन, जो कद्दू के बीज होते हैं और तरबूज के भी बीज होते हैं। तो बहुत सारे हमने इसमें फ्लेवर मिला लिए हैं, वो भी डाल देते हैं ड्राई फ्रूट के। और इसी के साथ हम डालेंगे चीनी, और चीनी में हम साथ में डाल देंगे इसमें सैफरान। सैफरान जिसको कहते हैं ना, तो ये डाल देंगे साथ में। इससे ना फ्लेवर बढ़िया सा हमारा आएगा खीर का। आप केसर कह सकते हो, सैफरान भी कह सकते हो। तो अभी इसको भी डाल देते। तो जैसे जिस हिसाब से हमारी चावल था उसी के हिसाब से हम डालेंगे चीनी। तो चीनी हमने एक कटोरी डाली है और इससे जो मिठास होगी बढ़िया सी आएगी, एकदम लाइट मिठास होगी। और अब हमारी खीर लगभग तैयार हो गई है, गाढ़ी सी अच्छी सी बढ़िया एकदम मलाईदार खीर हमारी बन गई है। और लास्ट में अब हम डाल देंगे इसमें छोटी इलायची पाउडर, जो फ्लेवर के लिए बहुत बढ़िया होगा। तो ये हमारी खीर बढ़िया सी हो गई है, लेकिन अभी इसको हम धीमी आंच पे दो मिनट के लिए अभी हम और इसको पकने देंगे। तो जैसे हमारी जितनी देर ये खीर थोड़ी सी और पकती है और थोड़ा सा गाढ़ी होती है, हम लगा लेंगे कचौड़ी के लिए आटा। तो हमने लिया है गेहूँ का आटा और साथ में इसमें हमने डाल दिया है नमक, थोड़ा सा नमक, एक टेबल स्पून नमक डाल दिया है। और साथ में हम डालेंगे इसमें तेल। तेल या घी आप कुछ भी डाल सकते हो, मैंने डाल दिया है इसमें तेल। तेल से ना खस्ता बहुत बढ़िया सी कचौड़ी हमारी बनेगी।
तो आटे को मिक्स कर लेते हैं और इसके साथ साथ में हम पानी डाल के एक आटा जो ना डो तैयार करेंगे, आटा तैयार कर लेते हैं। तो आटा हमारा भी तैयार करते हैं और बीच बीच में हम साथ में देखते जाएँगे हमारी खीर कैसी पक रही है। तो बढ़िया सी मलाईदार एकदम रबड़ी वाली खीर हमारी इतने सारे ड्राई फ्रूट के साथ बढ़िया सी खीर हमारी तैयार हो रही है। और साथ में हमारा आटा भी तैयार हो गया तो हमने आटा भी लगा लिया है। और इसको रखते हैं थोड़ा साइड में और देख लेते हैं आप खीर। तो खीर हमारी तैयार हो गई है, बढ़िया से एकदम लो फ्लेम पे खीर बनी है। तो काफ़ी टाइम लग गया है, एकदम देखिए मलाईदार रबड़ीदार बढ़िया सी हमारी खीर तैयार हो गई है। और जब ऐसी बनती है यम्मी सी खीर तो फिर मज़ा ही आ जाता है। तो आज हमने गोवर्धन पूजा के लिए बनाया है खीर और आलू की कचौड़ी, जो बहुत ज़्यादा बढ़िया से बनी है। और बस इसी के बाद अब हम करेंगे पूजा की तैयारी। तो साइड में रख देते हैं खीर और इसके साथ में अब हम बनाएँगे कचौड़ी। तो ये हो गई हमारी खीर तैयार। इसको ढक देते हैं और रख देते हैं साइड में और बनाना स्टार्ट करते हैं आलू की कचौड़ी। तो कढ़ाई हमने तैयार कर दी, चढ़ा दी है, जो अपनी वही है, लोहे की कढ़ाई तलने वाली, और इसमें हमने डाल दिया है सरसों का तेल। तो सरसों के तेल में बनाएँगे। सरसों के तेल की जो कचौड़ी बनती है ना तो फिर कहना ही क्या है, बहुत ज़्यादा बढ़िया बनती हैं और कचौड़ियाँ बना लेते हैं। तो इस तरह से हम लेंगे छोटी सी लोई और इसी में हम भरेंगे कचौड़ी आट, जो आटे के बराबर ही इसका जो आलू रखेंगे, इससे ना जितना ज़्यादा आलू इसमें आलू भरा होगा, इतनी ही ज़्यादा अच्छी कचौड़ी हमारी बनेगी, खस्ता एकदम क्रिस्पी सी। तो हाथ से दबा के भी बना सकते हैं और बेल के बना सकते हैं। तो मैं तो हमेशा बेल के ही बनाती हूँ तो ये ज़्यादा अच्छी लगती है, ना बहुत ज़्यादा मोटी होती है, ना पतली होती है, मीडियम साइज़ इसका होता है। तो इसी तरह से हम कचौड़ियाँ बना लेंगे, सारी कचौड़ी। तो फ्रेंड्स, आप लोगों को किस किस को ये वाली कचौड़ी और खीर पसंद है? जो आलू की कचौड़ी खीर का फ्लेवर जो आता है दोनों का एक साथ, तीखा भी और मीठा भी, तो बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। मेरी फैमिली को ये चीज़ बहुत अच्छी लगती है, सभी लोगों को अच्छी लगती है। और आप लोगों को क्या पसंद आती है हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। तो इसी तरह से हम सारी कचौड़ियाँ भर लेंगे पहले।
इस तरह से भर के रख लेने में ज़्यादा आसानी रहती है, बनाना भी आसान रहता है और फटाफट से बन जाती हैं। तो इस तरह से हमने बना ली है कचौड़ियाँ ये और साथ में और बना लेते हैं। तो इस तरह से हमारी कचौड़ियाँ भर के तैयार हो गई हैं। अब हम इनको थोड़ा सा फ्राई करेंगे। तो तेल देख लेते हैं, गर्म हो गया है, तेल अच्छा सा गर्म हो गया है और कचौड़ी ना फ्राई कर लेते हैं। तो फूली फूली हमारी आलू की खस्ते वाली कचौड़ी खाने में इतनी ज़्यादा बढ़िया लगती है। आलू की कचौड़ी सभी की फेवरेट होती है, सभी लोगों को आलू की कचौड़ी पसंद आती है बहुत ज़्यादा। कुछ भी बनाने का मन हो फटाफट आलू की कचौड़ी बना लो, ना ज़्यादा टाइम लगता है बनाने का और ना ही कोई झंझट, इसलिए फटाफट बन जाती हैं और खाने में मज़ेदार होती हैं। सब्जी रोटी सब्जी पूड़ी कुछ भी ना बनाने का मन हो कचौड़ी बना लो, बहुत बढ़िया लगती हैं। तो सारी हम इसी तरह से तल लेंगे। फूली फूली एकदम करारी सी खस्ता कचौड़ी आलू की। सरसों के तेल में बनाई हुई कचौड़ी तो फिर कहना ही क्या है, इतना अच्छा स्वाद आता है इसका तो देसी घी में भी बढ़िया नहीं आता है जितना अच्छा सरसों के तेल की खस्ता कचौड़ी लगती हैं, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती हैं। तो इस तरह से हमने बना लिया है कचौड़ी। सारी कचौड़ी इसी तरह से हम तल लेंगे, फ्राई कर लेंगे इनको। तो ये हो गई तैयार हमारी कचौड़ी, आलू की कचौड़ी तैयार हो गई है हमारी। और अब हम करते हैं तैयारी पूजा की। तो इस कुछ इस तरह से हमने की गोवर्धन भगवान की पूजा, श्री कृष्ण भगवान गोवर्धन भगवान की पूजा की। इसी तरह से सभी के यहाँ होती है गोवर्धन की। आप लोग कैसे गोवर्धन की पूजा करते हैं, सभी के यहाँ कुछ डिफरेंट होता है, हमने भी डिफरेंट बनाया। तो फ्रेंड्स हमारी आज की रेसिपी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताना। मिलेंगे न्यू रेसिपी के साथ। बाय।